नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे कर्नावज में बनने वाले पारमपरिक तरीके से अतर और एसेंशेल आल के खुश्बू के बारे में पारमपरिक डिश्टिल्ड अतर उसी तरह बनाये जाते हैं, जैसे वे सिंदु गाटी सब्धा के दोरान बनाये जाते थे पारमपरिक तर बनाने के मुक्य घटक, तामे वा मिट्टी के बरतन होते हैं, जिनें डीग कहा जाता है एक तामा प्राप्त करने वाला बरतन चंदल के तेल से युक्त होता है, जिसे भबका कहा जाता है और सभी निसकरसंट तकनिकों का सबसे धीमा और सबसे कोमल अर्थात हाइड्रो डिस्टिलेशन भाप आस्वन जो भहुत अधिक तापमान पर आयुजित किया जाता है चलिए, आज हम बात करते हैं, रोज अतर यानि गुलाब के अतर के बारे में कि एक कैसे हाइड्रो डिस्टिलेशन प्रोसस के जरीए इसको निस्ट्रल तरीके से तयार किया जाता है यह एक बड़ी ही संदर पक्रिया है जो की धीमी और सरमसाद्ध है सबसे पहले गुलाब के खेतों से आए हुए ताजे गुलाब के फूलों की पत्तियों को तोड़कर वह उनको साफ करके इन तामे की डेक के बर्दोन में भरा जाता है तत्पश्याद एक मीजरमेंट के हिसाब से उसमें हम पानी की क्वांटिटी तै करके इस टेक में भरते हैं जिससे सुगंदित सामगरी तरल में सुतंतर रूप से तैड़ती रहें और गीली मिट्टी, खुवाल और कपास के रेशो के मिस्रण से ढकन को सील कर दिया जाता है डिगरी एक मिट्टी या इट के ओवन के उपर टिकी होती है जो पूरे दिन बहुत कम गर्मी पर बनी रहती है एक बार आग लगने के बाद इसे कम से कम आट गंके तक चालू रखा जाएगा एक बार जब डिग गर्म हो जाता है तो सुगंदित वास्प मटके के अंदर बनना शुरू हो जाता है और यह फिर एक कोड़ वाले बास के पाइप से गुजरते हुए पानी के उतले बेसिन में डेक के नीचे इन तजार कर रहे लंबी गर्दन वाले तांबे के भपके में चले जाता है जो वास्प को तुरंट थंडा करने का काम करता है भपका में प्रभाहित करें और इसे तरल से बदल रहे भपके में पहले से ही एक तरह के बेस आगल का इस्तमाल किया जाता है जो गुलाब की पंखड़ियों की सुन्दर सुगंद और लगाने वाले गुणों के लिए बेश कीमती है लाइक और शेर इत्र इंडिया कनोस्ट अपरफिंशिटी